विद्यार्थियों, इससे पूर्व हमने वर्गिकी वर्गिकी की विभिन्न शाखाएँ, द्विजगत वर्गीकरण, पाँच जगत वर्गीकरण, द्विनाम वर्गीकरण पद्धति आदि का अध्ययन किया। वर्गिकी के जो प्रमुख आस्पेक्ट होते हैं, अर्थात इतनी अधिक जैव विविधता होने के बावजूद हम सभी प्राणियों और पौधों के बारे में विस्तृत जानकारी रखते हैं कि किस तरीके से जैव विकास हुआ है, पृथ्वी पर कौन से जीव और पौधे कम संख्या में बचे हैं, उनका किस तरीके से संग्रहण किया जाए, उनको बचाया जाए, इन सब के बारे में जानकारी हमें इन प्रमुख आस्पेक्ट, इन तथ्यों के बारे में प्राप्त होती है, जिन्हें वर्गिकी के मुख्य यंत्र माना जाता है। आइए देखते हैं इस वीडियो के माध्यम से वर्गिकी के अध्ययन के प्रमुख यंत्र। पौधों एवं जंतुओं के वर्गीकरण एवं अध्ययन हेतु कई यंत्रों और पद्धतियों का उपयोग किया जाता है, जिन्हें सर्वाधिक महत्वपूर्ण टूल्स इस प्रकार है। वानस्पतिक उद्यान, हर्बेरियम, प्राणी उद्यान, संग्रहालय, वर्गिकी कुंजी और वर्गिकी का साहित्य। ये सभी टूल्स हैं जिनके द्वारा हम इतनी अधिक जैव विविधता होने के बावजूद सभी पेड़ पौधों, जीव जंतुओं का विकासी अध्ययन कर सकते हैं। सबसे पहला आता है बॉटनिकल गार्डन, वानस्पतिक उद्यान। नाम से ही पता चल रहा है ये पेड़ पौधों से संबंधित उद्यान होगा। वानस्पतिक उद्यान मानव द्वारा स्थापित ऐसे प्राकृतिक स्थल होते हैं जहाँ पर पौधों को जीवित अवस्था में संग्रहित रखा जाता है और पौधों की विभिन्न प्रजातियों का समुचित प्रबंधन और विकास किया जाता है ताकि प्रकृति में उनकी संख्या पर्याप्त मात्रा में बनी रहे। ये वानस्पतिक उद्यान पौधों को प्राकृतिक वातावरण देने के साथ साथ विद्यार्थियों और शोध करने वालों के लिए खुली प्रयोगशाला होते हैं। कुछ प्रमुख वानस्पतिक उद्यानों के नाम इस प्रकार हैं। इन वानस्पतिक उद्यानों के बारे में ऑब्जेक्टिव में प्रश्न पूछे जाते हैं। आइए देखते हैं प्रमुख वानस्पतिक उद्यान। Number one, Royal Botanical Garden, Edinburgh, Scotland. यहाँ पर रोडोडेंड्रॉन के पौधे अधिकतायत पाए जाते हैं और इसकी स्थापना सोलह में हुई थी। Indian Botanical Garden, Shibpur, Kolkata. यहाँ पर बहुतायत आर्किड और पेंडेनस नामक प्लांट पाए जाते हैं। इसकी स्थापना सत्रह सौ सत्तासी में हुई थी।
National botanical garden Lucknow, Lloyd botanical garden Darjeeling, one अनुसंधान संस्थान वानस्पतिक उद्यान देहरादून। इसकी स्थापना अठारह में हुई थी और यहाँ फर्न अधिकतायत पाए जाते हैं। अगला वानस्पतिक उद्यान इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में है। यहाँ शैवाल, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म आदि पौधे बहुतायत होते हैं। नेक्स्ट वानस्पतिक उद्यान सागर विश्वविद्यालय सागर मध्य प्रदेश। इस तरीके से ये विदेश और देश में पाए जाने वाले प्रमुख वानस्पतिक उद्यान हैं। अब वर्गीकरण की जो अगली कैटेगरी आती है, जिसके अंतर्गत हम विभिन्न पौधों को किस तरीके से सुरक्षित रख सकते हैं। देखिए, हर्बेरियम पौधों का एक ऐसा संग्रह होता है जहाँ पर पादप प्रतिरूपों को सुखाकर अच्छी प्रकार से दबाने के पश्चात कागज़ के शीटों पर आरोपित कर वर्गीकरण की किसी मान्य पद्धति के अनुसार व्यवस्थित करके रखा जाता है। अर्थात पौधों का जो भी सैंपल लिया है, जो भी पत्ती और पुष्प वाला भाग लिया है, उसको सोख्ता कागज़ के बीच में अच्छे से रख कर प्रेस करके उसको दबा दिया जाता है। कुछ दिनों के पश्चात वो सूख कर बिल्कुल व्यवस्थित प्रतिरूप बन जाते हैं और इनको हर्बेरियम शीट के ऊपर चिपका दिया जाता है। इन पादप प्रतिरूपों को भविष्य में अन्य अध्ययन और संदर्भ हेतु सुरक्षित कर लिया जाता है किसी भी मान्य वर्गीकरण पद्धति के अनुसार। ये हर्बेरियम बनाने के उद्देश्य क्या होते हैं? नंबर वन, इसमें विभिन्न पादप प्रतिरूपों को संरक्षित करके रखा जाता है, जो नए खोज करने वाले, नई, नए मिलने वाले पौधों को, गुणों को मिलाने में, पहचान करने में काम आते हैं। नंबर टू, इन पादप नमूनों से पौधों की पहचान आसान हो जाती है और निश्चित संबंधित समयावधि में पाए जाने वाले विभिन्न पौधों की जानकारी प्राप्त हो जाती है। हर्बेरियम तैयार करना है तो हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी? तो सर्वप्रथम हमें एक बड़ी जालीनुमा बास्केट या टोकरी की आवश्यकता होगी, जिसे वेस्कुलम कहते हैं। पौधे के सैंपल को दबाने के लिए हमें एक वज़नदार प्रेस की आवश्यकता होगी। एक number third pruning shear, number four खुरपी, नंबर फाइव फील्ड नोटबुक और नंबर सिक्स कैंची। इन छः उपकरणों की आवश्यकता हमें हर्बेरियम तैयार करने के लिए होती है। हर्बेरियम तैयार करने के लिए क्या विधि रहेगी? तो सबसे पहले जिस भी स्थान से हमें पौधों का सैंपल लेना है, उस जगह जाकर हमें विभिन्न पादप नमूनों का संग्रह करना होता है। इसके बाद पादप प्रतिरूपों को प्रेस करना होता है सोख्ता कागज़ के फ़िल्टर पेपर के बीच में। इसके बाद उन पादप प्रतिरूपों को सुखाया जाता है। सुखाने के पश्चात उन पादप प्रतिरूपों को उन्नीस गुणित इकतालीस सेंटीमीटर इतनी लंबी और इतनी चौड़ी हर्बेरियम शीट पर उनको रख कर चिपकाया जाता है और उसके बाद उसकी लेबलिंग की जाती है, नामांकन किया जाता है। लेबल का आकार होता है चार दशमलव पाँच गुणित सात दशमलव पाँच लंबाई और चौड़ाई वाला लेबल होता है। इसके बाद हर्बेरियम शीट का संग्रह कर लिया जाता है फैमिली वाइज या विकासीय अवस्था वाइज मान्य वर्गीकरण पद्धति के आधार पर और अलग अलग इंडेक्स कार्ड बना दिए जाते हैं ताकि हमें कोई नया पौधा मिले तो हमें पहचानने में आसानी हो। इसके बाद भारतवर्ष में पाए जाने वाले प्रमुख हर्बेरिया ये भी ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। Herbaria of Indian botanical garden, Kolkata, Paschim Bengal, इसकी स्थापना सत्रह सौ सत्तासी में हुई थी। Number two, the eastern circle herbaria BSI Shillong, Meghalaya 1913 में इसकी स्थापना हुई। Herbarium of forest research institute, Dehradun, Uttarakhand 1908 में स्थापना हुई। Western circle herbarium BSI Pune, Maharashtra 1913 में इस हर्बेरिया की स्थापना हुई। Central circle herbarium BSI Allahabad, Uttar Pradesh 1955 में इसकी स्थापना हुई। इसके पश्चात जो थर्ड कैटेगरी आती है जूलॉजिकल गार्डन, प्राणी उद्यान। यहाँ भी जैव विविधता का संरक्षण किया जाता है। प्राणी उद्यान ऐसे स्थान होते हैं जहाँ जंतुओं को मानव निर्मित बंद स्थानों पर रखा जाता है। यहाँ जन सामान्य को इन जीव जंतुओं को देखने की सुविधा रहती है और मानव प्रबंधन की सहायता से इन जीव जंतुओं की देखभाल की जाती है। इनका उद्देश्य होता है जैव विविधता का संरक्षण करना, जंतु प्रजातियों का संरक्षण कर इनकी संख्या बढ़ाना, मनुष्य का मनोरंजन करना और मनुष्य में प्राणियों के प्रति जागरूकता लाना। प्रमुख प्राणी उद्यान इस प्रकार है। नंबर वन, जूलॉजिकल पार्क, New Delhi, Rajiv Gandhi national park, Pune, Maharashtra, Nandankanan zoological park, Bhubaneswar, Orissa, Padmaja Naidu Himalayan zoological park, Darjeeling, नेहरू जूलॉजिकल पार्क, हैदराबाद, तेलंगाना। इसके बाद फिफ्थ कैटेगरी आती है जैविक संग्रहालयों की, म्यूज़ियम की। जैविक संग्रहालय ऐसे स्थान होते हैं जहाँ पौधों एवं जंतुओं के सैंपल नमूनों को अध्ययन एवं पहचान हेतु संरक्षित रखा जाता है। यहाँ पर जीवों का शुष्क संग्रहण या विलयन संग्रहण किया जाता है। संग्रहालय में उन जीवों तथा पौधों के भागों का संग्रह किया जाता है जिनका हम हर्बेरियम बनाकर उनको सुरक्षित नहीं रख सकते हैं। अब विलयन के रूप में संवर्धन के लिए एक द्रव का उपयोग किया जाता है जिसे फॉर्मेलिन कहा जाता है। और हमने अपने आसपास भी प्रयोगशाला में विभिन्न पौधों और जीव जंतुओं को रखा हुआ देखा होगा। तो वो जो लिक्विड होता है जिसमें कोई जीव या पौधा लंबे समय तक सुरक्षित रहता है उसे फॉर्मेलिन कहा जाता है। नेक्स्ट, वर्गिकी की कुंजियाँ। कुंजियाँ मतलब छोटे छोटे तख्ते टैग होते हैं, उन टैग के ऊपर उस फैमिली के कुछ विशेष लक्षण लिख दिए जाते हैं ताकि पूरी की पूरी हर्बेरियम को बाहर नहीं निकालना पड़े और उस वर्गिकी के टैग को कुंजी कहा जाता है। उस कुंजी की सहायता से ही हमें मिलने वाले पौधे के बारे में पूरी जानकारी मिल जाए कि ये इस फैमिली से संबंधित पौधा है। उस कुंजी के ऊपर तीन या चार उस फैमिली के मुख्य लक्षण लिखे होते हैं, जिससे जो नया पौधा मिला है, नए पौधे के लक्षण इस टेक्सोनॉमिक की पर मिले हुए लक्षणों से मैच हो जाएँगे, वो उस फैमिली का मेंबर होगा। वर्गिकी कुंजी एक ऐसी कृत्रिम विश्लेषणात्मक युक्ति है जिसके द्वारा किसी अज्ञात प्राणी या पौधे की पहचान की जाती है। पौधे की पहचान हेतु सर्वप्रथम लेमार्क ने वर्गीकरण कुंजी का उपयोग किया था। इसकी सब सर्वप्रथम उपयोग लेमार्क ने सत्रह सौ अठहत्तर में किया था। कुंजी का उपयोग अनेक समानताओं तथा असमानताओं के आधार पर पौधों की पहचान करने के लिए किया जाता है। यह टेक्सोनॉमिक कुंजी विपर्यायी लक्षणों के ऊपर आधारित होती है। इसके बाद जो लास्ट होता है वर्गीकरण के अंतर्गत जैव विविधता के अध्ययन करने का, वो कहलाता है वर्गिकी का साहित्य। यानी हमने विभिन्न हर्बेरिया, वानस्पतिक उद्यान, जूलॉजिकल गार्डन, टेक्सोनॉमिक कीज आदि के बारे में पढ़ा, लेकिन जब तक इसको व्यवस्थित साहित्य के रूप में नहीं लिखा जाएगा, आने वाली पीढ़ियाँ उसको कैसे पढ़ेगी और किस तरीके से पहचानेगी, इसके लिए वर्गिकी के साहित्य का उपयोग किया जाता है। देखिए, वैज्ञानिक अनुसंधान कार्यों की रिपोर्ट तैयार करते समय उस विषय से संबंधित साहित्य या सूचना या पहचान हेतु आवश्यक होता है। इन साहित्य के अध्ययन से विषय वस्तु की अतिरिक्त जानकारी प्राप्त हो जाती है, जिससे जंतुओं की पहचान, नामकरण, वर्गीकरण, अध्ययन आदि में सुविधा होती है। प्रमुख वर्गिकी साहित्य का उपयोग वर्गीकरण में किया जाता है। ये कौन कौन है? नंबर वन, संदर्भ पुस्तकें, वैज्ञानिक शोध पत्र। नंबर थ्री, विभिन्न प्रकार के फ्लोरा। नंबर फोर, विभिन्न प्रकार के फोना, विभिन्न प्रकार के इंडेक्स और मोनोग्राफ आदि। इस तरीके से इन छह आस्पेक्ट के द्वारा हम किसी भी स्थान की जैव वर्गिकी के अंतर्गत विभिन्न जीवों और पौधों का अध्ययन कर सकते हैं और इन्हें वर्गिकी के यंत्र कहा जाता है।